आज के इस वीडियो में हम आपको बताएं कि आप किस तरह से miui 12 का जो control center होता है उसमें डेटा यूजिंग का जो स्टेटस होता है उसे आप इनेबल कर सकते हैं। साथ में ये भी बताऊं कि जो control center के ऑप्शन के कलर्स होते हैं, जैसे कि आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं डेटा कनेक्शन एक्टिवेट है और इसमें ब्लू कलर सेटअप है, तो इसे भी आप चेंजेस कर सकते हैं। और भी बहुत सारा चेंजेस है जैसे कि यहाँ पे आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो इन सब चीज़ों को कैसे आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको ये जो वीडियो है वो एंड तक देखना होगा। साथ में चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल को भी सेलेक्ट ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो जैसे कि देख रहे हैं इसका होम स्क्रीन का लेआउट कुछ इस तरह का देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन का भी ऑप्शन देता है, जैसे कि यहाँ पे जैसे आप टैप करेंगे तो आप देखिए यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, जैसे कि आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पे control center ऑन करते हैं तो देखिए यहाँ पे आपको control center आपको कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा, जैसे कि आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं। उसके बाद मान लीजिए कि आप स्वाइप राइट से control center enable नहीं करना चाहते, स्वाइप लेफ्ट से control center को इनेबल करना चाहते हैं, जैसे कि आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो आपको सिंपली यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन जो मिलता है नोटिफिकेशन, यहाँ पे आपको टैप करना है। जैसे आप यहाँ पे टैप करेंगे तो ये स्विच हो जाएगा, control center आपका लेफ्ट में आ जाएगा कुछ इस तरह का, जैसे कि स्क्रीन पे देख रहे हैं, और राइट में आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पे जैसे कि मैंने कहा कि कलर वगैरह उसे भी आप एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं जो कलराइज का ऑप्शन है यहाँ पे आपको आ जाना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए बैकग्राउंड कलर और एक्टिवेट कलर। तो एक्टिवेट कलर जैसे कि अभी ब्लू दिख रहा है, फॉर एग्जांपल हमें रेड करना है तो यहाँ पे देखिए स्वाइप इस तरह से करना है, उसके बाद यहाँ पे रेड और आपको यहाँ पे अप्लाई पे टैप कर देना है। अब देखिए जो हमारा control center का ऑप्शन है वो टोटली रेड हो गया है। तो इस तरह से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने control center को। तो इसे आपको सिंपली प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो लास्ट ऑप्शन जैसे कि हमने कहा कि डेटा यूज़ के लिए आपको कैसे इनेबल करना है, तो आपको सिंपली यहाँ पे डेटा यूजिंग का जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको आ जाना है। उसके बाद आपको जो शो मोबाइल डेटा यूजिंग है इसे आपको इनेबल कर देना है। जैसे आप इसे इनेबल करेंगे तो देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन बताया कि आपको इसे एक्सेप्ट करना है और देखिए आपका जो data usage status है वो अभी आपको डिस्प्ले पे देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से आप इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद मान लीजिए आपको डेली यूजिंग स्टेटस चाहिए डेटा का, तो वो भी चाहिए, तो इसे आप इनेबल कर दीजिए। अब यहाँ पे भी आपको डेली यूजिंग स्टेटस भी बताएगा। तो इस तरह से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि कैसे आपको इसे डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार में टाइप कर देना है mi control center. उसके बाद आपके सामने ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा, इसको सिंपली आपको इंस्टॉल कर लेना है, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं। इंस्टॉल कर लेने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे से जो ओपन का ऑप्शन मिलता है इसे आपको ओपन कर लेना है। आपका पहला सेटअप कुछ इस तरह का आएगा, welcome to Mi control center. उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ परमिशन आपको देना होगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं डुअल सिम एक्सेस, यहाँ पे आपको अलाउ वगैरह करना है कुछ इस तरह सा। उसके बाद यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी और मोर पे जाना है, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं। यहाँ पे जैसे आप टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे mi control center का ऑप्शन नहीं देखने को मिलेगा।
सिंपली यहाँ पे आपको डाउनलोड एंड सर्विस जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको टैप कर देना है। अब देखिए एम आई control center यहाँ पे आपको देखने को मिल गया। इस एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन को आपको इस तरह से ऑन करके अलाउ करना है। फिर से एक बार अब बैक आ जाइए और एक बार बैक, फिर से बैक। अब देखिए यहाँ पे राइट का जो ऑप्शन है इसे आपको टैप करना है। जैसे आप टैप करेंगे यहाँ पे अलाउ मॉडिफिकेशन सिस्टम, आपको इसे अलाउ कर देना है। बैक आ जाइए, लास्ट ऑप्शन यहाँ पे नोटिफिकेशन जो ऑप्शन है इसे आपको enable कर देना है। जैसे कि यहाँ पे एम आई control center आपको यहाँ पे टैप करना है। अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे एक्सेप्ट किए, उसके बाद आपका काम टोटली ख़त्म हो गया। तो इस तरह से आप अपने एम आई control center में डेटा यूजिंग का जो स्टेटस होता है उसे enable कर सकते हैं। तो बस यही था आज के इस वीडियो में। आगे और भी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल को भी सिलेक्ट ज़रूर कीजिएगा वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। साथ में हमारे telegram group को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। Thank you.